नमस्ते दोस्तों, आज हम Basundi बनाना सीखेंगे। बहुत सारे लोग परफेक्ट Basundi बनाने में अक्सर गड़बड़ा जाते हैं। परफेक्ट कंसिस्टेंसी और परफेक्ट स्वाद भरी Basundi बनाने के मैं आज आपको नुस्खे बताऊंगी। हमें एक ग्लास दूध लेना है। दूध को हमें एक पतीले में डालना है। हमें दूध को एक अच्छा सा उबाल आने देना है। फिर हमें गैस को धीमे आंच पर कर कर चार से पाँच मिनट तक उसे अच्छा सा उबाल आने देना है। उससे हमारा दूध गाढ़ा बन जाएगा। अब हमें इसमें थोड़ी सी चीनी डालनी है। मैं इसमें Khoya की मिठाई डालने वाली हूँ, इसलिए मैंने चीनी कम डाली है। देखिए, अब हमारा दूध धीरे धीरे से गाढ़ा हो रहा है। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाने के लिए ना भूलिए। देखिए, अब हमारा दूध गाढ़ा हो चुका है। कोई कोई लोग इसमें कॉर्नफ्लावर डालते हैं, लेकिन कॉर्नफ्लावर से Basundi गाढ़ी बनती है, लेकिन वो टेस्ट में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। इसलिए आज हम इसमें Khoya की मिठाई डालेंगे। इससे हमारी Basundi गाढ़ी ही बनेगी और टेस्ट में भी ये बहुत ही अच्छी लगेगी। अब हम इसमें Shahi Basundi बनाने के लिए इसमें हम केसर डालेंगे। केसर डालना ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालिए, नहीं है तो मत डालिए। केसर डालने से हमारी Basundi का स्वाद भी अच्छा आएगा और कलर दिखने में भी अच्छा लगेगा। देखिए, अब धीरे धीरे से हमारा केसर का कलर दूध में आ रहा है। आप इस तरीके से एक बार Basundi ज़रूर बनाएं, लेकिन आप इसमें Khoya ही डालिए, बाज़ार वाली मिठाई बिल्कुल मत डालिए, उससे हमारी Basundi बहुत ही ख़राब लगेगी। देखिए, अब हमारे इसमें मिठाई भी अच्छे से घुल चुकी है और हमारा केसर का कलर भी अच्छा आ चुका है। देखिए, अब हमारी Basundi बहुत ही अच्छे से अब गाढ़ी बन चुकी है। अब हमें इसे एक ग्लास या कटोरी में सर्व कर लेंगे। अगर आपके पास ड्राई फ्रूट हो तो आप इसमें ज़रूर डालिए, नहीं है तो मत डालिए। मेरे पास है तो मैंने इस पर ढेर सारा ड्राई फ्रूट डाला। उससे क्या होगा, हमारा Basundi खाने में भी बहुत मज़ेदार और टेस्टी लगेगी। देखिए, Shahi Basundi अब बनकर तैयार है। आपको हमारी recipe कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। हमारे चैनल पर आने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही हमारे चैनल पर आते रहिए और मज़ेदार खाना खाते रहिए।